नमस्कार, मैं manish kumar आप सभी लोगों का हमारे YouTube चैनल पे स्वागत करता हूं। तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने join के बारे में देखा था कि join कैसे लगता है, कौन-कौन से रिकॉर्ड पे मैच करती है जाके, ठीक है। और उसके अलावा हमने ये भी देखा था कि कैसे हमारे कुछ-कुछ एरर्स आ सकते हैं। अब आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि join के टाइप कौन-कौन से होते हैं, किस तरह से join लगती है उसके बारे में देखते हैं, और अगर मल्टीपल कॉलम्स पे join करना हुआ तो वो किस तरह से लगता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि मल्टीपल कॉलम्स पे join कैसे लगता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है। अब join एक्सप्रेशन में मैंने क्या बताया था कि आप मल्टीपल कॉलम्स पे join लगा सकते हो। एक्चुअली में हम चल के देख लेते हैं डेटाब्रिक्स नोटबुक अकाउंट पे, ठीक है। ये टर्मिनेट हो गया है, एक मिनट इसको स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों ने देखा था कि सेल्स डीएफ ये हमारा एक join का कंडीशन था, ठीक है। इसी तरीके से अगर आपको एक्स्ट्रा join के कंडीशन डालने हैं तो हम यहीं पे कर सकते हैं। हमने जो एंड कंडीशन लगाई थी वेयर में, वही सेम चीज़ यहाँ पे भी लगाना है। अगर हमें मान लो कि एक और करना है, अभी है नहीं मेरे पास वैसा डीएफ, लेकिन हम ले ले रहे हैं एग्जाम्पल के लिए। सेल्स डीएफ का प्रोडक्ट आईडी मान के चलो कि ये है, ठीक है, product ID equal to equal to, ठीक है। अब हम कर देंगे कस्टमर डीएफ, ठीक है, कस्टमर डीएफ का प्रोडक्ट आईडी। मान लो कि ये दो कॉलम पे अब हमें join लगाना है, ये दोनों कंडीशन है हमारे कि इन दोनों कॉलम पे join लगाना है। तो इस केस में क्या करना है कि अगर मल्टीपल कॉलम्स, इसके अलावा और भी कॉलम्स आप जैसे जैसे ऐड करते जाओगे, तो यहाँ पे क्या करना है, एक ओपन ब्रैकेट यहाँ पे देना है और एक ओपन ब्रैकेट यहाँ पे देना है, ठीक है। इसी तरीके से इसमें भी जो बेसिकली वेयर कंडीशन आपको सिखाया था या फिल्टर कंडीशन जो आपको सिखाया था, वो सेम चीज़ यहाँ पे भी यूज करना है। तो मतलब दोनों को एक एक ब्रैकेट में बंद कर देना है। उसके बाद आपका जो कंडीशन है एंड या और का, वो आपको लगा देना है। एंड के लिए ये साइन हो जाएगा हमारा, और, और अगर हमें और <laughs> यूज करना है तो फिर ये पाइप वाला यूज हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप join लगा सकते हो मल्टीपल कॉलम पे। ये तो क्लियर हो गया, सिंपल था, ठीक है। अब हम चलते हैं जो हमारा मेन टॉपिक है join का टाइप, ठीक है। तो यहाँ पे हम join टाइप के देख लेते हैं, type of join in Spark. हमने फर्स्ट जो हमने एक बार देख भी रखा था inner join, दूसरा होगा आउटर join. अब आउटर का जो दूसरा नाम है वो full outer join बोलते हैं इसको, ठीक है, full outer join. तीसरा जो है हमारा वो है left join, इसको left join या लेफ्ट आउटर join भी बोलते हैं, ठीक है, इसको join. उसके बाद हमारा हो गया राइट join, ठीक है, राइट join. पांचवा हो गया हमारा और कौन सा हो गया, लेफ्ट सेमी, ठीक है, left semi join, फर्जी join है ये, ठीक है। left semi join के बाद हमारा हो गया लेफ्ट एंटी join, ठीक है, और जो हमारा लास्ट हो गया वो हो गया क्रॉस join, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में इतने सारे जॉइंस के बारे में हम सीखने वाले हैं, क्योंकि हम प्रैक्टिकल कर रहे हैं तो ये सारी चीज़ें जो है हम लीट कोड पे जब हम क्वेश्चन लगा रहे होंगे तो ये सारे join हमें पता होना चाहिए, और इंटरव्यू में भी जब हम क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होंगे तो इन सारे join से हमें क्वेश्चन देखने को मिलती है, ठीक है। अब हम समझते हैं कि inner join कैसे काम करता है, वो तो हमने पिछले वीडियो में देख लिया था। जैसे यहाँ पे देखो inner join का हमने ये वाला एग्जाम्पल लिया था, इसको हम कॉपी कर लेते हैं वापस, ठीक है। inner join में मैंने क्या बताया था कि हमारे पास दो टेबल्स होंगे, एक को हम लेफ्ट बोलेंगे एक को राइट बोलेंगे, ठीक है। और दोनों में जो कॉमन की होगा, जैसे यहाँ पे हमारा जो कॉमन की था वो क्या था, वन था, तो वन जो जाके पे कलर नहीं पता चलता है, ये जो वन था वो तीन जगह पे वन से जाके ज्वाइन किया था, तो ये हो गया inner join. inner join का मतलब कि दोनों में जो कॉमन की होगा हमारा, ठीक है, इसी को बोलते हैं, दोनों में जो join करेगा वो मैच करेगा, उसी को बोलते हैं inner join. अगर हम इसको इस तरीके से समझें, सबसेट के इसको क्या बोलते हैं, इसको कुछ तो बोलते हैं, हम अपन यूज करते थे प्रोबेबिलिटी में, इसका नाम भूल रहा हूँ मैं, ठीक है। तो जैसे ये हमारा दो टेबल है, तो इन दोनों टेबल के जो कॉमन वाली चीज़ें हैं ना, ये वाली रिकॉर्ड जो है उसी को बोलते हैं left join, sorry inner join, क्या बोल रहा हूँ मैं, inner join, ठीक है। तो inner join में हमारा ये वाला जो है, ये कॉमन वाला जो पार्ट है, बस इतने ही रिकॉर्ड आएंगे, मतलब कि दोनों में जो की कॉमन था वही आया। जैसे वन कॉमन था तो सिर्फ वन वाला आया, थ्री वाला जो है यहाँ पे थ्री है लेकिन यहाँ पे कोई थ्री नहीं है, तो ये थ्री नहीं, ये हमें पूरा टेबल में कहीं देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर आप inner join अच्छे से समझ जाओगे तो फिर हम <coughs> सारे join को अच्छे से समझ जाएंगे। अब देखो left join, ठीक है, इसका मतलब क्या है कि लेफ्ट वाली जो टेबल होगी उसकी रिकॉर्ड प्लस जो हमारे कॉमन वाले रिकॉर्ड हैं वो आएंगे। तो अगर हम इसको डायग्रामेटिकली समझें तो अगर मान लो कि ये हमारा दोनों टेबल है, ठीक है, तो ये दो टेबल में inner join तो इतना रिकॉर्ड देता है, लेकिन अगर ये वाले लेफ्ट वाले टेबल की भी रिकॉर्ड आ जाए तो उसको बोलते हैं हम left join. अब left join में देखो हम इसको फिर से वापस पेस्ट करते हैं और इस बार समझने की कोशिश करते हैं। left join ही हमारा राइट join की तरह काम करेगा, तो हम इसको जल्दी से समझ लेते हैं।
ठीक है, तो हमने यहाँ पे इस पेज को क्लियर कर लिया है। अब देखो ये क्या है, left join, मतलब कि लेफ्ट वाले तो सारे की होंगे ही होंगे और राइट में से वो वाले डेटा आएंगे जिनके पास कॉमन की है, ठीक है। तो जैसे ये वन है, वन का कॉमन की यहाँ पे है तो ये वन तो मैच करेगा यहाँ पे, ये तीनों वन से मैच कर जाएगा, ठीक है। टू, अब इसी तरीके से हमारा क्या आएगा, टू आएगा, तो टू यहाँ पे है, ठीक है, ये टू यहाँ पे जाके मैच करेगा। नंबर ऑफ रिकॉर्ड इसी तरीके से पता करते हैं, ये इंटरव्यू का फेमस क्वेश्चन है, ये हमसे पूछा जाता है, ठीक है। थ्री, कलर चेंज कर लेते हैं, थ्री, ठीक है, ये थ्री जो है वो मैच नहीं कर रहा है, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि हमने यहाँ पे बोला है कि हमें left join चाहिए, मतलब कि लेफ्ट वाली रिकॉर्ड तो होंगे ही होंगे, मतलब थ्री भी हमारे टेबल में प्रेजेंट होगा, ठीक है। फोर, फोर यहाँ पे देखेगा, फोर यहाँ से मैच करेगा, यहाँ पे नहीं है, तब भी ये टेबल में हमारा प्रेजेंट होगा क्योंकि यहाँ पे ये लेफ्ट टेबल है। अब यहाँ पे देखते हैं फाइव, फाइव जो है वो यहाँ से जाके यहाँ पे मैच करेगा और यहाँ से जाके यहाँ पे मैच करेगा, ठीक है। तो ये तो दोनों में मैच कर रहा है तो ये होगा ही होगा। सिक्स, सिक्स भी होगा क्योंकि ये हमारा लेफ्ट का टेबल है और लेफ्ट में हमें रखना है, ठीक है। सेवन, सेवन देखो यहाँ पे जाके इस तरीके से यहाँ पे मैच करेगा, ठीक है। एट होगा क्योंकि ये लेफ्ट साइड का है। नाइन, यहाँ से नाइन जाके यहाँ पे मैच करेगा, ये वाला नाइन यहाँ पे मैच करेगा, ठीक है। टेन, टेन कहीं नहीं मैच कर रहा है लेकिन लेफ्ट में है तो ये होगा। मतलब कि हमारे पास ये तो रिकॉर्ड आएंगे ही, इसके अलावा यहाँ पे हमें ये जो हमारे कौन कौन से थे, थ्री फोर फाइव तो मैच किया था, सिक्स, ठीक है, सेवन मैच किया था, एट नहीं मैच किया था और टेन नहीं मैच किया था। तो मतलब कि हमारे पास वो रिकॉर्ड तो पहले वाले जो inner join वाले नाइन रिकॉर्ड थे वो तो होंगे, नाइन रिकॉर्ड पिछले वाले वीडियो में समझाया था, ठीक है। उसके प्लस यहाँ पे कितने होंगे, एक दो तीन चार और पाँच, प्लस पाँच होंगे। पाँच इसलिए होंगे क्योंकि ये ओनली इन लेफ्ट टेबल है, ठीक है, तो लेफ्ट टेबल में जो भी प्रेजेंट है वो होगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमें nine plus five total fourteen record देखने को मिलेंगे। अब यही चीज़ हम left join करके देखते हैं और वहाँ पे देखते हैं कि एक और चीज़ नल कैसे जनरेट हो रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ पे आ गए, क्लस्टर रेडी है, हम इसको रन कर लेते हैं। और अब join लगाना बिल्कुल ही आसान है क्योंकि join में हमने बता दिया है कि आपको join टाइप और join का एक्सप्रेशन दो चीज़ पास करना है और लेफ्ट और राइट टेबल का नाम, ठीक है। तो ये हमारा लेफ्ट टेबल हो गया कस्टमर टेबल, राइट में हमने रखा है सेल्स टेबल को और टेबल या डेटा फ्रेम जो भी बोलो यहाँ पे। उसके बाद हम join कर रहे हैं। अब join जो हम कर रहे हैं वो left join कर रहे हैं, ठीक है। लेफ्ट बोलने से ये लेफ्ट आउटर join होगा हमारा। अब यहाँ पे देखो लेफ्ट रन होगा तो क्या आएगा हमारे पास।
ये देखो हमारे पास इतने रिकॉर्ड आए। अब ये रिकॉर्ड आना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके अलावा भी बाकी चीज़ें हमें समझनी है। जैसे यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ़ रिकॉर्ड कितने आए, हमारे हिसाब से फोर्टीन आने चाहिए थे, कितने आए काउंट कर लेते हैं, तीन इसके आए, दो इसके आए, पाँच, दो सात, दो नौ, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, ठीक है, फोर्टीन रिकॉर्ड आए, मतलब ये चीज़ तो हमारा क्लियर है, ठीक है। हम अच्छी तरीके से join को समझ रहे हैं। अगर हम join को नहीं समझेंगे तो हमें आगे जब क्वेश्चन लगाएंगे ना, अभी आपको लग रहा होगा बहुत ईजी है, लेकिन जब क्वेश्चन लगाओगे ना वहाँ पे दिमाग का दही हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखो ये चीज़ तो हमने join लगाया। अब देखो हमने क्या बोला था कि कौन कौन सी रिकॉर्ड जो है वो मैच नहीं कर रही थी, थ्री मैच नहीं कर रही थी, राइट। तो थ्री मैच नहीं कर रही थी तो उस केस में क्या जनरेट हुआ हमारा पूरा डेटा, वो देखो ये वाला रिकॉर्ड है। इसमें इसने क्या किया कि थ्री को देखा कि लेफ्ट में तो इसके पास रिकॉर्ड था तो लेफ्ट में इसने वैल्यू डाल दिया, लेकिन जो राइट वाला टेबल था हमारा, जो सेल्स वाला टेबल था, वहाँ पे रिकॉर्ड ही नहीं था, तो वहाँ पे इसने क्या कर दिया, नल खुद से सेट कर दिया, ठीक है। इसने क्या किया, नल खुद से सेट कर दिया। इसी तरीके से हमारा इसमें भी इसने नल सेट कर दिया, जितने भी जगह पे इसको नहीं मिला वो राइट साइड के टेबल को नल सेट कर दिया, ठीक है। तो इस तरीके से अब अगर अगर हमें मान लो कि पता करने हैं, जो हमने क्वेश्चन पिछले क्लास में पूछा था कि कौन-कौन से ऐसे कस्टमर है जो कभी हमारा प्रोडक्ट परचेज ही नहीं किया, तो यहाँ पे हम सिंपली फिल्टर आउट कर लेंगे कि वेयर कस्टमर आईडी, किसका कस्टमर आईडी, सेल्स का कस्टमर आईडी is null. तो जैसे ही सेल्स का कस्टमर आईडी नल मिलेगा, मतलब कि थ्री ने कभी ऑर्डर नहीं किया, फोर ने कभी ऑर्डर नहीं किया, सिक्स ने कभी ऑर्डर नहीं किया, एट ने एंड टेन ने, ठीक है। पिछले क्लास में हमने क्वेश्चन पूछा था और उसका आंसर इस क्लास में हमने आसानी से दे दिया, सिर्फ हम समझ गए कि ये किस तरीके से काम करेगा। अगर यही चीज़ आपको पता होता तो आप पिछले लेक्चर में ही एक क्वेश्चन का आंसर कर दिए होते कि हमें वो पता करना था कि कौन-कौन से ऐसे कस्टमर हैं जो कभी हमारा प्रोडक्ट परचेज ही नहीं किया, हमारे वेबसाइट पे आए लेकिन उन्होंने कभी परचेज नहीं किया। तो वेबसाइट पे इतने लोग आए थे और इसमें से जो जो जिनका कस्टमर आईडी सेल्स में नल निकला वो वो ऐसे बंदे हैं जिन्होंने कभी हमारा प्रोडक्ट परचेज ही नहीं किया, और इस तरह से हमें आंसर मिल जाएगा। तो ये था हमारे join का क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ से अब आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अब हम देख लेते हैं टेबल, अपना टेबल कहाँ गया हमारा। हमारे पास तीन टेबल थे, हमने ऊपर में तीन टेबल बनाया हुआ था, कहाँ गया हमारा तीन टेबल, ये रहा। और इस बार हम join करेंगे कस्टमर टेबल को प्रोडक्ट टेबल से, वहाँ पे हमें राइट join देखना है, इसलिए हम यहाँ पे इसका यूज करेंगे। इन दोनों को हम कॉपी कर लेते हैं। अब हम सीखने वाले हैं राइट join के बारे में। अभी तक आप लोगों ने left join सीख लिया होगा, left join ही राइट join है, बस टेबल को उल्टा कर दो तो यहाँ पे <laughs> वही राइट बन जाता है। अगर मैं इसको उल्टा कर दूँ तो वही सेम आंसर आएगा, बट ठीक है मैं बता देता हूँ यहाँ पे, नहीं तो बोलोगे कि ये क्या हो गया। देखो अभी हमने यहाँ पे दो टेबल लिया। अब राइट join का मतलब आपको क्लियरली समझ में आ रहा होगा कि जो कॉमन रिकॉर्ड है वो तो आएंगे ही, और राइट साइड में जो टेबल है वो वाला आएगा, ठीक है।
तो अभी हम अब यहाँ पे एक रिकॉर्ड को पेस्ट कर लेते हैं, मतलब हम अपने डेटा को पेस्ट कर लेते हैं यहाँ पे, और फिर देखते हैं कि राइट join लगाते हैं। आप साथ में मेरे साथ राइट join लगाओ, फिर देखो कि सही रिकॉर्ड आ रहा है कि नहीं, जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो आ रहा है कि नहीं, ठीक है। ठीक है, तो ये हमारा लेफ्ट में ऑर्डर टेबल हो गया और राइट में प्रोडक्ट टेबल हो गया, ठीक है। तो अब हम बोल रहे हैं कि आईडी कॉलम पे ज्वाइन करेंगे, ये आईडी जो है वो प्रोडक्ट आईडी से ज्वाइन होगा, ठीक है। पहले ये मैचिंग कंडीशन क्या है हमारा, कॉलम कौन किस पे मैच करेगा, कौन सा प्राइमरी की होगा हमारे लिए यहाँ पे, प्राइमरी की नहीं ज्वाइनिंग की, इसको प्राइमरी की नहीं बोल सकते, इसको ज्वाइनिंग की, ठीक है। तो ज्वाइनिंग की होगा हमारा प्रोडक्ट आईडी, ठीक है। तो अब हम फिर से सीखते हैं कि किस तरीके से ज्वाइन काम करेगा, राइट। तो अभी हमने थोड़ी देर पहले सीखा था कि किस तरीके से ये काम करता है। ये वाला 22 जाके सर्च करेगा, इसमें 22 है क्या, तो ये यहाँ पे इसको मिलेगा, तो ये ज्वाइन कर जाएगा, ठीक है। ये 27 उठेगा, ठीक है, 27 यहाँ पे देखेगा, यहाँ पे है यस, तो ये यहाँ पे जाके ज्वाइन लग जाएगा। 5, ये 5 उठेगा और ये 5 जाके यहाँ पे ज्वाइन लग जाएगा, ठीक है। 22 अगेन ये इससे जाके ज्वाइन मारेगा, 22 अगेन ये इससे जाके ज्वाइन मारेगा, 5 फिर अगेन ये 5 यहाँ पे जाके ज्वाइन मारेगा, देन 1 1 जो है वो यहाँ पे जाके ज्वाइन मारेगा, 56 56 यहाँ पे नीचे में जाके ज्वाइन मारेगा, 12 12 यहाँ पे जाके ज्वाइन मारेगा, ओके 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 ओके, ठीक है। तो ये सारे ज्वाइन लग जाएंगे, मतलब ये वाले हमारे कॉमन हो गए। तो कितने रिकॉर्ड आए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है। नाइन रिकॉर्ड तो हमारे यहाँ से बन गए कि हमारा inner join हुआ। ये अभी तक क्या हुआ, जो कॉमन थे दोनों में। अब हमने क्या बोला हुआ है, राइट साइड का टेबल। तो राइट साइड में हमारा जो टेबल है ये प्रोडक्ट टेबल है, ये दो जो है वो दो कभी आया ही नहीं, राइट। इसको हाईलाइट करते हैं अलग कलर से। ये जो दो है वो कभी आया ही नहीं इस टेबल में, फिर भी हमारे डेटा में होगा क्योंकि हमने बोला है राइट टेबल, मतलब कि राइट हैंड साइड का एंट्री भी आएगा। तो ठीक है, ये टू आएगा। उसके बाद ये सेवन भी आएगा क्योंकि ये सेवन को किसी ने ज्वाइन नहीं किया है या किया है, नहीं किया है, ठीक है। ये सेवन भी आएगा। इसके अलावा ये ट्वेंटी फाइव भी आएगा। तो प्लस कितने रिकॉर्ड और आ जाएंगे, तीन रिकॉर्ड और आ जाएंगे। तो मतलब कि हमें टोटल ट्वेल्व रिकॉर्ड देखने को मिलेगा। तो राइट join बेसिकली यही कर रहा है। इसी को अगर हम उलट दें, ठीक है, तो ये क्या बन जाएगा, left join बन जाएगा। तो ये बोलते हैं कि राइट join कुछ स्पेशल केस नहीं है, उसी अगर टेबल को उल्टा कर दो तो ये left join ही बन जाएगा, ठीक है।
तो अब हम इसको भी ज्वाइन कर लेते हैं अपने डेटा फ्रेम में और वहाँ पे देखते हैं कि किस तरीके से नल जनरेट हो रहा है हमारा, ठीक है। वैसे नल कहीं जनरेट होगा नहीं क्योंकि हमारा कोई ऐसा की आया नहीं है, लेकिन इसके लिए ये टू वाले के लिए नल जनरेट होगा इस साइड से, राइट साइड से। तो चलो देखते हैं डेटा को, और डेटा देखेंगे तभी ज़्यादा हमें अच्छे से क्लियर होगा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं कि एक कॉपी ले लेते हैं इसका और हम यहाँ पे ज्वाइन मार देंगे इसको, ठीक है। कस्टमर डीएफ को नहीं, सेल्स डीएफ को हमने ज्वाइन किया है ना, सेल्स डीएफ यहाँ पे कर देते हैं लेफ्ट साइड में, और ये हो जाएगा हमारा राइट साइड का टेबल जो कि हमारा था प्रोडक्ट डीएफ, ठीक है। प्रोडक्ट डीएफ पे ज्वाइन किए। सेल्स डीएफ का हमारा कौन सा कॉलम था, यहाँ पे देखो सेल्स डीएफ का प्रोडक्ट आईडी था और प्रोडक्ट कॉलम का आईडी था, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे प्रोडक्ट आईडी, ठीक है। इस तरीके से आपको ज्वाइन लगाने आना चाहिए, नहीं फिर आपको दिक्कत हो जाएगा। इंटरव्यू में यही सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसीलिए मैं ये वीडियो डिटेल में बनाता हूँ ताकि आप सिर्फ ना सिर्फ ये नहीं सीखो कि इंटरव्यू कैसे क्लियर करना है, आपको ये भी आ जाए कि हमें इंटरव्यू में हर एक चीज़ तो क्लियर करना ही है, प्लस हमें जब इंडस्ट्री में जाएँ काम करने तो वहाँ पे भी हम अच्छे से हर एक चीज़ को कर पाएँ, ठीक है। और जब हम प्रो प्रोजेक्ट बनाएंगे तो वहाँ पे इन सारी चीज़ों का यूज होगा, तो वहाँ पे हम चीज़ों को एक्सप्लेन नहीं करेंगे, सिर्फ हम सिर्फ प्रोजेक्ट बनाएंगे, ठीक है। तो ये देखो टू वाली रिकॉर्ड, मैंने बोला था ना कि टू वाली रिकॉर्ड कहाँ गया हमारा डेटा, टू वाला, सेवन वाला और ट्वेंटी फाइव वाला रिकॉर्ड आएगा। तो टू वाला देखो, टू वाला रिकॉर्ड आया है, ठीक है, और वो राइट साइड के टेबल में आया है, लेफ्ट साइड के टेबल में कुछ नहीं था तो उसने नल जनरेट कर दिया, ठीक है। इसी तरीके से सेवन वाला रिकॉर्ड देखो, राइट साइड में तो था क्योंकि सेवन था, लेकिन कभी सेवन को, सेवन वाले प्रोडक्ट को किसी ने परचेज ही नहीं किया, तो लेफ्ट साइड में हमारे पास डेटा नहीं था, तो इसकी वजह से ये क्या आया, नल आया, ठीक है। इसी तरीके से ट्वेंटी फाइव के केस में भी सेम चीज़ हुआ। तो अगर हम इसी को देखो, अब इसी को हम बोलें कि ये सेम डेटा ना, इसको हम बस टेबल को पलट देते हैं और राइट को लेफ्ट कर देते हैं, तो बेसिकली left join और राइट join कुछ नहीं है, फर्जीवाड़ा है। एक left join अगर आपको आता है तो वही राइट join भी है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको उल्टा कर देते हैं, यहाँ पे हमने इसको कर दिया और यहाँ पे हमने सेल्स डीएफ कर दिया, ठीक है, उल्टा कर दिया हमने, राइट को भी लेफ्ट कर देंगे। तो हमेशा हम हम क्या कोशिश करते हैं कि हम हमेशा लेफ्ट टेबल के फॉर्म में सोचें कि लेफ्ट में मेरा टेबल है और राइट में जहाँ से ज्वाइन करके लाना है और जो भी नल वल मिसिंग है वो देख लेना है। तो देखो वही सेम रिकॉर्ड आया होगा, ट्वेंटी फाइव लिम का ट्वेंटी वन एंड then बाकी आगे का नल। देखो ट्वेंटी फाइव लिम का ट्वेंटी वन एंड बाकी आगे का नल। वही मैं सेम चीज़ बोल रहा हूँ ना कि आप टेबल को बस टेबल के डेटा फ्रेम को उल्टा कर दो, बाकी वही लेफ्ट बन जाएगा, लेफ्ट वाला राइट में, राइट वाला लेफ्ट में, और कुछ नहीं है, ठीक है। तो राइट टेबल में ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
अब जो एक है वो है हमारा full outer join, ठीक है। अब इसके बाद हम देखते हैं ये वाला जो full outer join है ना, वो जब हम एस सी डी लॉजिक लगाते हैं, स्लोली चेंजिंग डिमेंशन, जो कि डेटा वेयरहाउस का कॉन्सेप्ट है, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा हम यूज करते हैं, इसलिए हम बता दे रहे हैं कि ये भी एक हमारा join है। आ, वैसे जनरली हम यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन कहीं-कहीं ज़रूरत पड़ जाता है, ठीक है। full outer join, इसका मतलब है कि अगर हमारे पास दो टेबल है, ठीक है, दोनों में कुछ कॉमन रिकॉर्ड है, तो वो तो join लगेंगे ही, जो लेफ्ट वाले हैं उसके रिकॉर्ड भी आएंगे और जो राइट वाले टेबल में एक्स्ट्रा रिकॉर्ड पड़े हुए हैं वो भी आएंगे। मैं हमेशा बोल रहा हूँ एक्स्ट्रा रिकॉर्ड, क्योंकि जो कॉमन हो गया वो तो यहाँ कवर हो ही गया है, अब कॉमन के अलावा कुछ बच गया होगा तो वो या तो लेफ्ट में होगा या राइट में होगा, ठीक है। तो इसको हम join कर लेते हैं। इसके लिए हम ज़्यादा कुछ एक्सप्लेन नहीं करेंगे, सीधा डेटा ब्रिक्स नोटबुक के अकाउंट पे, और यहीं पे हम इसी टेबल को, आ, इस टेबल को नहीं, इस वाले टेबल को, कहाँ गया हमारा कस्टमर डीएफ वाले टेबल को फुल कर लेंगे। तो देखते हैं कुछ एक्स्ट्रा अगर रिकॉर्ड पड़ा होगा तो आ जाएगा। आ, इसको सिर्फ आउटर लिख देना है, ठीक है। बाकी तो हमारा सेम कॉलम पे join होना है, तो इसको देख लेते हैं। अच्छा, पिछले रिकॉर्ड में हमने ये काउंट नहीं चेक किया था, हमारा काउंट क्या आया था, हमने जब क्वेश्चन सॉल्व किया था तो हमारे हिसाब से आया था ट्वेल्व रिकॉर्ड, ठीक है। यहाँ पे काउंट कर लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, एक कहीं मिस हो गया, दो चार छः आठ दस बारह तेरह, एक रिकॉर्ड का कहीं तो गड़बड़ हुआ है, हमने कहीं तो मिस किया हुआ है, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ओके, हमने कहीं तो कुछ भी मिस किया होगा, इसकी वजह से आया, वरना बारह या तेरह जो भी है वो करेक्ट तेरह ही आएगा, वो देख लेना आप कहीं पे मिस किया होगा, ठीक है। या फिर ज़्यादा रिकॉर्ड है क्या अपने पास प्रेजेंट, वो जो डीएफ बनाया है उसके अलावा हमने कुछ एक्स्ट्रा रिकॉर्ड शायद डाल दिए हैं, ठीक है। तो अब देखो ये हमारा कस्टमर डेटा फ्रेम को join कर रहे हैं सेल्स डेटा फ्रेम से। पहले हम क्या करते हैं कि कस्टमर डेटा को और सेल्स डेटा को प्रिंट कर लेते हैं, ठीक है, ताकि हमें ज़्यादा आसानी हो। Sales DF dot show comparison करने के लिए, ठीक है। यहाँ पे क्या है, कस्टमर आईडी जो हमारा सेल्स डीएफ में कस्टमर क्या है, वन वन टू लेके टेन तक है, ठीक है। कस्टमर टेबल में क्या है कि one two five nine seven, देखो एक इलेवन है, राइट, ये मैंने जानबूझ के डाला था, ठीक है। इलेवन एक ऐसा कस्टमर है जो कि हमारे कस्टमर टेबल में ही एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है।
यहाँ पे देख सकते हो यहाँ तक टोटल दस ही रिकॉर्ड है और टेन तक ही हमारा मैक्सिमम जो हमारा कस्टमर आईडी है। लेकिन यहाँ पे एक इलेवन कस्टमर आईडी है जो कि हमारे पास से कोई तो प्रोडक्ट खरीदा लेकिन उसका कभी हमारे पास एंट्री ही नहीं है हमारा मास्टर टेबल जो कि कस्टमर टेबल है, ठीक है। तो उसके बारे में बाद में बात करेंगे। अभी हमने आउटर join लगाया है, मतलब कि हमारा लेफ्ट टेबल कौन सा है, लेफ्ट टेबल ये है, तो लेफ्ट के सारे रिकॉर्ड तो आएंगे ही, प्लस जो कॉमन वाले हैं पहले वो आएंगे, फिर लेफ्ट के जो बाकी बचे हुए हैं वो आएंगे। जैसे यहाँ पे देखो one two five seven nine ten है, थ्री नहीं है, राइट, थ्री फोर नहीं है, तो थ्री और फोर भी हमारे टेबल में आएंगे। लेकिन जब थ्री आ रहा होगा तो राइट हैंड साइड नल होगा, ठीक है, right hand side table null होगा। जैसे अगर यहाँ पे देखोगे तो थ्री अगर जहाँ पे होगा right hand side table null होगा, ठीक है। इसी तरीके से फोर का भी नल है। अब देखो इलेवन वाला, देखो इलेवन वाला रिकॉर्ड जानबूझ के बनाया था कि इलेवन वाला जो रिकॉर्ड है वो हमारा राइट हैंड साइड टेबल में तो है लेकिन लेफ्ट हैंड साइड टेबल में है ही नहीं। इलेवन कभी एग्जिस्ट ही नहीं किया है हमारे कस्टमर वाले टेबल में। तो देखो ये राइट हैंड साइड में तो डेटा आया लेकिन लेफ्ट हैंड साइड में डेटा नहीं आया। तो यही होता है हमारा full outer join, ठीक है। आशा करते हैं कि सारी चीज़ों को आप अच्छे से समझ रहे होगे क्योंकि इंडस्ट्री में ये बहुत ज़्यादा ही काम आएगा और जब आप क्वेश्चन भी सॉल्व करोगे ना तो ये सारी अंडरस्टैंडिंग लगती है वहाँ पे, इसलिए मैं ज़्यादा इसको फोकस करके पढ़ा रहा हूँ, एक अलग से डेडिकेटेड वीडियो बना के पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। अब हम चलेंगे left semi join, ठीक है। ये ध्यान से सुन लेना, ये फर्जी फर्जी ही है। नेक्स्ट कौन सा था वैसे, नंबरिंग हमारा आगे पीछे शायद हो जाएगा। लेफ्ट राइट left semi, उसके बाद लेफ्ट एंटी, ठीक है, left semi join. तो left semi join को डायग्रामेटिकली शो करना भी बहुत मुश्किल है, बट चलो ट्राई करते हैं, ठीक है। Left semi join क्या बोलता है कि आप join करो और सिर्फ हम आपको लेफ्ट वाले टेबल दिखाएंगे, ठीक है, ध्यान से सुनना। आप join करो, हम सिर्फ आपको लेफ्ट वाले टेबल के जो रिकॉर्ड है वही दिखाएंगे, राइट वाले टेबल के कोई भी रिकॉर्ड नहीं दिखाएंगे, और उसमें भी सिर्फ वही दिखाएंगे जो कि हम आपका कॉमन था। अब हमने इतना बात बोल दिया, आपको कुछ नहीं समझ में आया होगा, तो चलो हम यहाँ पे देख लेते हैं। जब हम इसको करेंगे ना, रन करेंगे ना, तब आपको समझ में आएगा जो मैंने बात अभी जस्ट बोला है। एक बार पीछे जाके वापस इसको चला लेना, ठीक है। यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, लेफ्ट अंडरस्कोर सेमी, तो ये हो जाएगा left semi join. इसमें देखो रन हो रहा है, पहले रन हो रहा है। इसमें हमने क्या बोला था कि लेफ्ट वाला टेबल का वही रिकॉर्ड आएगा जो कि कॉमन था। तो लेफ्ट वाले टेबल में one two five seven nine, ये जो तीन चार, सॉरी कितने, दो चार पाँच, पाँच ये रिकॉर्ड है, यही वाले जो थे वो राइट हैंड साइड टेबल से मैच किए थे। मतलब कि हमारा जो सेल्स टेबल है उसमें अगर यूनिक पता करें तो वन होगा, टू होगा, फाइव होगा, सेवन होगा, नाइन होगा। इलेवन यून मतलब इलेवन इलेवन भी है लेकिन इलेवन लेफ्ट टेबल में कभी प्रेजेंट ही नहीं था। तो इसने सिर्फ inner join मारा और और उसने सिर्फ लेफ्ट वाले टेबल के ही डेटा को उठाया। यहाँ पे देखो कहीं पे भी सेल्स डेटा फ्रेम के कोई डेटा की जिक्र नहीं है, तो इसलिए हम बोलते हैं कि ये फर्जी join है, क्योंकि यही सेम चीज़ आप inner join लगा के एंड उसमें डॉट सेलेक्ट करके जो जो कॉलम चाहिए वो आप सेलेक्ट कर सकते थे, ठीक है। तो ये join उतना ज़्यादा कुछ नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट वाली जो join है वो काम की join है, वो हम बहुत बार इंडस्ट्री में यूज करते हैं। हो सकता है अभी मैं आपको यूज केस ना बता पाऊँ। left anti join, ठीक है, ये इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा यूज होता है। इसमें क्या कर सकते हैं इसको बनाने के लिए, इसमें क्या बोलो कि लेफ़्ट में जो डेटा है कॉमन वाले, ये वाले इतने वाले यही आएंगे, वो भी फ्यू कॉलम्स के साथ। मतलब इसको डिपिक्ट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, इसलिए मैं थोड़ा सा ऐसे बता दिया। आ, चलो left anti join में चलते हैं। left anti join क्या कहता है कि आपके पास दो टेबल है, ठीक है। अब आप बोल रहे हो कि हमें वैसे रिकॉर्ड नहीं चाहिए जो कि कॉमन थे, हमें वैसे रिकॉर्ड चाहिए जो कॉमन नहीं थे। तो ये वाले रिकॉर्ड जो कॉमन वाले हैं वो नहीं चाहिए, हमें चाहिए लेफ्ट टेबल का जो कॉमन नहीं है। जैसे हमने पहला क्वेश्चन जो आपको बोला था, हमने क्या बोला था पिछले वाले लेक्चर में, एक क्वेश्चन मैंने बोला था कि हमें वो कस्टमर पता करने हैं जिन्होंने कभी हमारा प्रोडक्ट परचेज नहीं किया है, ठीक है। ये वाला एक एग्जैक्ट एग्जाम्पल सेट हो गया। यहाँ पे हमने क्वेश्चन बोला था कि हमें वो कस्टमर पता करने हैं जिन्होंने आज तक कभी प्रोडक्ट परचेज ही नहीं किया, ठीक है। तो एक तो उसका सॉल्यूशन था कि आप left join से कर दो, ठीक है, जो कि ऊपर में हमने जस्ट अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था। और दूसरा सॉल्यूशन है कि आप left anti join use कर लो, वहाँ से भी आपका काम हो जाएगा। चलो देखते हैं इसको कैसे, ठीक है। left anti join मारेंगे इस पर, इसको कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, लेफ्ट सेमी के जगह यहाँ पे एंटी कर देते हैं और अब रन करते हैं। देखो इसने क्या दिया, हमें वो वाले बंदे का नाम दिया जिसने आज तक हमारे प्रोडक्ट परचेज नहीं किए थे। मतलब ये क्या, सॉरी, ये बेसिकली वही काम किया कि left join किया और जो नल वाले रिकॉर्ड थे उसको फिल्टर आउट कर दिया, तो जो बचे वही रिकॉर्ड यहाँ पे आपको दिखा रहा है। प्लस इसमें जो टेबल आपको दिखा रहा है सिर्फ वही टेबल दिखा रहा है, लेफ्ट वाली टेबल की ही जितनी रिकॉर्ड थी वो दिखा रहा है। यहाँ पे ये ध्यान से आप देख सकते हो, ठीक है। तो अभी तक हमने लेफ्ट भी, left anti join भी समझ लिया। आशा करते हैं कि ये वाला join आपको समझ में अच्छे से आ गया होगा। अगेन एक बार बता दे रहा हूँ कि जो कॉमन रिकॉर्ड थे पहले उसको इसने फिल्टर आउट कर दिया कि चलो ये नहीं चाहिए, और राइट वाले में भी जो एक्स्ट्रा थे वो भी नहीं चाहिए, जो लेफ्ट में बचे खुचे थे वही सिर्फ हमें चाहिए। और ये एग्जैक्ट एग्जाम्पल सेट हो जाता है जहाँ पे कि हम अपने कस्टमर का नाम पता करना चाहते थे जो कि हमारे प्रोडक्ट आज तक परचेज ही नहीं किए हैं, ठीक है।
अब एक हमारा लास्ट में बच गया क्रॉस join, ठीक है। ये join बहुत ज़्यादा ही एक्सपेंसिव join है, ऑल्दो join तो सारे ही एक्सपेंसिव होते हैं, और लेकिन क्रॉस join जो है वो कुछ ज़्यादा ही एक्सपेंसिव होता है। मान के चलो, मान के चलो अभी के लिए कि आपके पास वन मिलियन रिकॉर्ड है, ठीक है, वन मिलियन मतलब कि one into ten to the power six, ठीक है। अगर इसको क्रॉस join कर दिया तो ये क्या करता है कि इतने ही रिकॉर्ड को और मल्टीप्लाई कर देगा ten to the power six से, तो मतलब कि ये ten to the power twelve इतना ज़्यादा रिकॉर्ड हमारा बन जाएगा, मतलब बिलियन भी नहीं ट्रिलियन रिकॉर्ड बन जाएंगे। तो इसलिए क्रॉस join को ना यूज नहीं करना चाहिए, मतलब कभी अगर आपको बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है तो करना ही पड़ेगा। इसके अलावा क्रॉस join के लिए ना इन्होंने अलग से सिंटेक्स से बना दिया है कि आप गलती से तो क्रॉस join ना ही लगा दो, ठीक है। अब क्रॉस join क्या करेगा कि ये बेसिकली अगर हमारे पास दो टेबल है, ठीक है, अगर हमारे पास दो टेबल है, एक टेबल ए है एक टेबल बी है, तो इसका कार्टेशियन निकाल देता है ए इंटू बी, मतलब अगर इसके पास पाँच रिकॉर्ड है, इसके पास छः रिकॉर्ड है, तो five into six thirty record आएगा। अब ये कैसे आएगा, ये हर एक को, हर एक रिकॉर्ड को पकड़ेगा और उतने बार बनाएगा। जैसे कि अभी अगर मैं एग्जांपल ले लेता हूँ, यहाँ पे अपना टेबल कहाँ है, ये है। अगेन गर्मी की वजह से मेरा कैमरा हो गया बंद, लेकिन हम वीडियो को बंद नहीं करेंगे, यहाँ पे हम पेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या करेगा कि ये हमारा पहले ये क्या करेगा, ये वन को उठाएगा, ठीक है, ये वन वाले रिकॉर्ड को ना सारे से मैच करेगा, मतलब यहाँ पे वो कंपेयर नहीं कर रहा है, ये सारे को रिकॉर्ड बना के दे रहा है, मतलब कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो वन के सामने ये सब आएंगे, ठीक है, ये ऐसे आते जाएगा, ऐसे इस तरीके से, बिल्कुल ही ये इस तरीके से आते जाएगा, जिस तरीके से मैं यहाँ पे शो कर रहा हूँ। इसी तरीके से अगर टू वाला भी है, इसी तरीके से अगर हमारा टू वाला है तो टू अगेन सबसे करेगा, यहाँ पे वो कंपेयर नहीं कर रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ आपको सबके साथ ज्वाइन करके दे रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से अब सोचो ना कि अगर ये एक है, वो कितनी बार मैच किया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, मतलब यहाँ पे नौ रिकॉर्ड थे तो नाइन टाइम्स मैच कर रहा है। तो ये वन नाइन टाइम्स मैच कर रहा है, इसी तरह से टू, इसी तरीके से थ्री, इसी तरीके से टेन, तो टोटल दस, दस रिकॉर्ड थे, तो वो दसों नौ बार आपस में मैच करेगा, तो ten into nine ninety record बनेगा। अब ये हम करके आपको दिखा देते हैं यहाँ पे डेटाब्रिक्स नोटबुक अकाउंट में। ये बहुत ज़्यादा ही एक्सपेंसिव join है, इसको बिल्कुल ही परफॉर्म करने की कोशिश ना करना अनटिल एंड अनलेस इसकी ज़रूरत पड़ती है, ठीक है।
यहाँ पे हमको join नहीं लिखना होगा, यहाँ पे हमें क्रॉस join लिखना होगा, ठीक है, क्रॉस join. Then यहाँ पे ये सेल्स डीएफ, उसके अलावा ये हमें किसी कॉलम पे join करने की ज़रूरत नहीं है, ये सारी चीज़ें पास करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सिंपल यहाँ पे हमने डॉट शो मारा है, लेकिन डॉट शो में तो हमें बीसी रिकॉर्ड दिखाएगा, तो हमें अब क्या करना होगा, इसका डॉट काउंट निकाल लेते हैं, ठीक है। ये देखो ओनली शोइंग टॉप ट्वेंटी रोज। वैसे अगर आप देखना चाहो तो मैं जो अभी आपको एक्सप्लेन कर रहा था वो वही चीज़ कर रहा है। वन, वन को क्या कर रहा है, पहले वन से मैच किया, फिर ये वन अगला वन से हुआ, फिर ये अगला वन टू से हुआ, मतलब ये कंपेयर कर ही नहीं रहा है, ये बस सबको बना दे रहा है, ठीक है, रेप्लिकेट कर दे रहा है वो सामने वाले टेबल से, ठीक है। इसी तरीके से टू को भी इसी तरीके से किया है, इसी तरीके से थ्री फोर फाइव सिक्स सबको करेगा। अगर मैं यहाँ पे हंड्रेड कर दूँ तो देखो इस तरीके से ये हमें सबका करके देगा, टू का भी एक बार में करके देगा, अगली बार में थ्री का करके देगा, उसके बाद फोर का करके देगा। देखो एक मिनट, देखो इस तरीके से ये सबका करके देते जाएगा हमें। अब अगर हम इसके रिकॉर्ड काउंट देखें तो वो हमारा कितने आना चाहिए, टेन इंटू नाइन। तो यहाँ पे अगर हम यहाँ पे काउंट चलाते हैं तो हमें आना चाहिए टेन इंटू नाइन, जो कि होता है नाइन्टी। अगर ज़्यादा रिकॉर्ड होगा तो गड़बड़ आ जाएगा। हाँ, मैंने एक, एक जब ये डेटा फ्रेम बनाया था ना, मतलब इसका जब कॉपी लिया था तो उस समय नौ रिकॉर्ड थे, लेकिन एक्चुअल में हमारे पास अब दस रिकॉर्ड है। सेल्स डीएफ में काउंट कर लेते हैं, दो चार छः आठ और दस, ठीक है। नहीं तो आपको काउंट करके ही दिखा देता हूँ मैं। Customer D F dot count, ठीक है, customer D F dot count and sales D F dot count, ठीक है। कन्फ्यूजन ही नहीं रहना चाहिए कोई भी, ठीक है। तो टेन इंटू टेन था, हंड्रेड हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल गया कि कैसे हम क्रॉस join परफॉर्म करते हैं, और ये हमें बिल्कुल ही इस join को परफॉर्म नहीं करना है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अब हमारा क्या बचा है कि join का ऑप्टिमाइजेशन। अभी तक हम join लगा रहे थे लेकिन join को ऑप्टिमाइज नहीं किया आज तक। आज तक हमने अभी सीखा कि join कैसे करते हैं। ये इंटरव्यू में प्रैक्टिकल जो क्वेश्चंस होते हैं हमारे, जो pyspark के क्वेश्चंस होते हैं, वहाँ पे काम आएगा। लेकिन अगर आपसे पूछ दिया जाए कि spark के join तो एक्सपेंसिव होते हैं लेकिन उसको ऑप्टिमाइज़ कैसे करोगे, तो वहाँ पे आपको अभी तक चीज़ें नहीं पता है कि किस तरीके से ऑप्टिमाइज़ करते हैं और अंदर में spark क्या कर रहा होता है, वो सारी चीज़ों के बारे में हम आगे पढ़ेंगे। और हो सकता है कि वो हम थ्योरी वाले सेक्शन में पढ़ेंगे, क्योंकि ये तो हमारा प्रैक्टिकल का सेक्शन है। यहाँ पे हम लीट कोड के क्वेश्चन को लगाएंगे। वैसे याद आया लीट कोड से, ये करने के बाद आपको अब सब join अगर समझ में आ गया है तो लीट कोड पे जाके और ये वाला क्वेश्चन को सॉल्व करना है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आप लोग को दे दूंगा, ठीक है। यहाँ पे सिंपल सा एक join है जो कि आपको लगा के देखना है। मैं यहाँ पे कुछ भी एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, पिछले वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया था कि किस तरीके से आपको लीट कोड के क्वेश्चन को पढ़ने हैं, किस तरीके से डेटा को ट्रांसफॉर्म करने हैं और किस तरीके से फिर उस डेटा को अपने डेटा ब्रिक्स नोटबुक अकाउंट में रन करने हैं। और मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर आ, और मैं यहाँ पे बार बार आप लोगों को बोलता हूँ कि मुझे pyspark में सॉल्यूशन देना, बट आप लोग सीक्वल के सॉल्यूशन बहुत बार दे देते हो, तो मुझे pyspark के सॉल्यूशन देना, ठीक है। तो चलो अब मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।